कुरोना वाइरस बिमारी के मरीजों की संख्या को बढ़ता हुआ देख प्रदीश की सरकार एवं प्रश्यासन ने आम जन की सुरक्षा विवस्ता बनाये लखने वग बिमारी की बारे में बचाओं की जानकारियों को लेकर मोर्चा संभाल लिया है अनील जोश्रीश सी एमो नगर परिशत कन्नोद से प्रेस कॉंफरेंस में जानकारी देते हुए बताया कि कन्नोद के लापरवा दुकान दारव रहागीरों के द्वारा मास्क नहीं पहनना दुकारों में भीर लगाना सरकार की गाइडलाइन का पालन नहीं करने वालों पर का दायर दी गई है इसी तार्टम्य में आज होटल वेवसाइब कपड़ा वेवसाइब अन्य बिना मास्क घूमने वाले के विरुद कारवाई कर मौके पर ही 1250 का दन्ट वसूला गया है पिछले एक साल से हम देख रहे हैं कि कोरोना संक्रमन से लगवाग पूरा प्रभावी थो रहा है और हमने फिर से आज कन्यों की जंता को यह आगाह किया कि आसपास के जिलों में लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं तो हम इधर ग्रामेड एरिया में रहते हैं तो हम स सबको आज जागरूप किया है और यह अभियान हम लगातार चलाते रहेंगे इस अभियान के दाथ हम भी में मास्क भी माटेंगे जो नहीं पहनेंगे तो उनको जुर्माना भी लगाएंगे और लोगों को लगातार हम प्रेजिक करते रहे हैं देवासी केमरमेन अभिशेख सोनी के साथ राजश पवार की ये रिपोर्ट